Top five failed EV companies of Indian market. Bharat में ईवी स्कूटर्स का बाजार तेजी से बढ़ रहा है, किंतु पिछले कुछ वर्षों में कई कंपनियाँ इस क्षेत्र में सफलता प्राप्त नहीं कर पाईं और मार्केट से बाहर हो गईं। यहाँ कुछ प्रमुख असफल ईवी कंपनियों की सूची दी गई है। नंबर एक पर है बिजली बाइक। बिजली बाइक ने इलेक्ट्रिक स्कूटरों के लिए कई मॉडल पेश किए, किंतु बाजार में कम मांग और अधिक प्रतिस्पर्धा के कारण कंपनी को वित्तीय संकट का सामना करना पड़ा। इस कारण कंपनी ने धीरे धीरे बाजार से अपना कारोबार समेट लिया। नंबर दो पर है सोनालिका इलेक्ट्रिक। सोनालिका ने इलेक्ट्रिक स्कूटर बाजार में कदम रखा, किंतु उत्पाद की गुणवत्ता और आफ्टर सेल्स सर्विसेज ठीक न होने के कारण स्कूटर की बिक्री में कमी आई और अंततः कंपनी को अपने सारे मॉडल बंद करने पड़ गए। नंबर तीन पर है एक्टिवा इलेक्ट्रिक। नाम से आप इसे होंडा एक्टिवा मत समझिए। कंपनी ने इलेक्ट्रिक स्कूटरों की एक श्रृंखला पेश की, किंतु बाजार में उच्च प्रतिस्पर्धा और उपभोक्ता की कम मांग के कारण कंपनी को अपने इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को बंद करना पड़ा। नंबर चार पर है ई मोटो। ई मोटो ने इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिलों की पेशकश की, किंतु लगभग दो वर्षों तक तकनीकी समस्याओं और उच्च लागत के कारण कंपनी को बाजार में स्थिरता नहीं मिल पाई। अंत में कंपनी ने अपनी उत्पादन श्रृंखला को बंद कर दिया। अंत में नंबर पाँच पर है आरईवी। आरईवी ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए कई मॉडल पेश किए, किंतु उच्च लागत और तकनीकी चुनौतियों के कारण कंपनी को अपने उत्पादों को बंद करना पड़ा और बाजार से बाहर हो गई।